हेलो, जैसा कि सबको पता है कि गेट एक्जाम आने वाले हैं, तो इंपोर्टेंट क्या है, तो देखते हैं, इंपोर्टेंट ऑफ गेट 2017 बाई अनलॉक टेकी ग्रूप, जैसे हमें पता है कि ये ग्रूप बनाया गया है क्रैक करने के लिए गेट के लिए, तो टोटल मार्क् सेक्शन में डिवाइड है, ये आठ सेक्शन में जो पहला सेक्शन आता है, जो हमारे एलेक्ट्रोनिक्स और कॉम्निकेशन ग्रूप का, वो पहला है इंजिनिरिंग मैथमेटिक्स, अब इंजिनिरिंग मैथमेटिक्स में बहुत सारी चीज़े हैं, हम सारी चीज़े तो कर नहीं सकते हैं, अगर time है तो कर सकते हैं, बट जो important topics है, वो है, यहाँ पर highlighted है, जैसे eigen values and eigen vectors, similarly partial derivatives जो बहुत-बहुत ही important है, partial differentiation भी important है, similarly vector analysis में vector in plane and space, जो underlined part है, वो बहुत-बहुत-बहुत ही important है, कि उसमें से कोई-ना-कोई question as it is, based on theory और उसके formula पे gate में आते हैं, जैसे कि हम सुब को पता है, सब हर gate में आपके कुछ-ना-कुछ questions अलग ही होते हैं, तो यह जो highlighted sections हैं, उसको करके जाने से आप guarantee gate को clear कर सकते हैं, जैसे आपका section 2 है, वो है network signals and system, इसके अंदर जैसे super position theorem हो गया, बहुत-बहुत important है, RLC network, DFT हो गया, Z-transform हो गया, stability हो गया, जिस पर questions बनते ही ही बनते हैं, तो third section में देखते हैं, electron device and circuits में, जो भी topic दिया गया है, वो सारे के सारे important है, तो इसको अगर हम revise करें, technically और formula से, और इसके जो numericals हैं, आप standard book से पढ़ें, तो हम easily gate को crack कर सकते हैं, section 4 देखते हैं, वो है analog circuit, analog circuit में हमारे पास rectifiers है, energy, MOSFET amplifier, bass, stability, MOSFET, simple opamp circuit, उसके बाद voltage, 555 timer, यह बहुत ही important है, आपको जरूर से पक्के से करके जाना चाहिए, अब section 5 है, वो है हमारे digital circuits, digital circuits में, basically sequential circuits, flip-flops, इसमें microprocessor के programming, यह सारे important चींज है, section 6 में देखते हैं, control system में, basically stability पर question बनता है, to find out the C by R ratio पर important है, route stability है, root locus है, इन सब पर बहुत ही important questions बनते हैं, जो हम easily solve कर सकते हैं, फिर आता है आपका section 7 that is communication, उसके अंदर, analog communication के अंदर हमारे पास EM अच्छे से करके जाएं, FM अच्छे से करके जाएं, उसके बाद जो important है, इसके अंदर भी, वो है, ASK, FSK, PSK and QAM, और इसके अंदर TDMA, FDA में, CDMA में भी बहुत important जिस पर questions बनते हैं, अब last section है, वो है, Electromagnetrics का, Electromagnetrics के अंदर हम सब को पता है, कि standard Maxwell equations पर questions बनते हैं, और वो standard भी है, तो उसको पढ़के जरूर सजाएं, boundary conditions है, light propagation in optical fibers पर questions बनते हैं, तो आप सब करके जाएं, यह सारे जो underlines हैं, और आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद यह video watch करने के लिए, अगर आपको यह helpful लगा, तो please like और subscribe, as well as share करें, thank you.